यार best term insurance के लिए अलग से वीडियो बनाने की क्या जरूरत थी? सारे insurance के क्लेम सेटलमेंट रेशियो की तुलना कर लो और जिसका भी सेटलमेंट सबसे बढ़िया हो उसका insurance ले लो, है ना? बस यही बोल के कंपनीज आपके दिमाग के साथ खेलती है। लेकिन क्या होगा अगर मैं आपको बताऊं कि क्लेम सेटलमेंट रेशियो सबसे कम महत्वपूर्ण होता है जब एक अच्छा term insurance आप खुद के लिए लेते हो। और दरअसल कंपनी इसको बनाई है इसलिए ताकि आप और मेरे जैसे अनजान लोगों को गुमराह कर सके। लेकिन बिना क्लेम सेटलमेंट रेशियो के हम लोग कैसे खुद के लिए एक अच्छा term insurance चुन सकते हैं और उस term insurance में क्या-क्या एड ऑन्स होने चाहिए, ये सब बात करेंगे आज के इस वीडियो में। तो किसी भी term insurance को लेते समय सबसे महत्वपूर्ण होता है उसका क्लेम इंटीमेशन रेशियो। अब ये क्लेम इंटीमेशन रेशियो क्या होता है, इसको अगर मैं सरल भाषा में बताऊं तो कुल कितने राशि के क्लेम्स कंपनी ने दिए हैं उसको आपको विभाजित यानी कि डिवाइड करना है कुल कितने राशि के क्लेम्स कंपनी के पास आए हैं उससे। तो चलिए इसको थोड़ा विस्तार से समझते हैं। अब मान लो दो कंपनियां हैं ए और बी, दोनों के पास 10-10 क्लेम आते हैं, उनमें से 9 क्लेम 10-10 लाख रुपए का है और एक क्लेम 50 लाख रुपए का है। तो कुल मिला के उनके पास 1 करोड़ 40 लाख के क्लेम्स आए। तो अब मान लेते हैं कि कंपनी ए ने 9 क्लेम्स अप्रूव कर दिए और एक क्लेम रिजेक्ट कर दिया 50 लाख रुपए का। तो अब कंपनी ए का जो क्लेम सेटलमेंट रेशियो है वो है 90%, लेकिन वही कंपनी ए का क्लेम इंटीमेशन रेशियो है 64.3%। तो ऐसा क्यों? क्योंकि कंपनी ए ने 1 करोड़ 40 लाख में से सिर्फ 90 लाख का ही भुगतान किया है। तो अगर आप 90 लाख को डिवाइड करते हो 140 से तो 64.3% निकल के आता है, जो है हमारा क्लेम इंटीमेशन रेशियो। अब बात करते हैं कंपनी बी के बारे में। कंपनी ने दो क्लेम्स रिजेक्ट कर दिए 10-10 लाख रुपए के, बाकी सारे अप्रूव कर दिए। तो कंपनी बी का जो क्लेम सेटलमेंट रेशियो है वो आता है 80%, लेकिन वहीं पे उसका क्लेम इंटीमेशन रेशियो 85.70% का आता है। तो ऐसा क्यों? क्योंकि कंपनी बी ने 1 करोड़ 40 लाख में से 1 करोड़ 20 लाख का भुगतान भी किया है। तो भले ही कंपनी बी का claim settlement ratio company A से कम हो, लेकिन कंपनी बी का क्लेम इंटीमेशन रेशियो बहुत अच्छा है। और दरअसल क्लेम इंटीमेशन रेशियो से कंपनी के इंटेंशन का भी पता चलता है। अब असल जिंदगी में इसको और कॉम्प्लिकेटेड तरीके से कैलकुलेट करते हैं, लेकिन आपको बेस लेवल पे समझाने के लिए इतना सही है। तो चलिए अब देखते हैं सब कंपनियों के क्लेम सेटलमेंट रेशियो और क्लेम इंटीमेशन रेशियो के लेटेस्ट डेटा को। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, हमने टॉप की जो 10 कंपनियां हैं उनको दोनों कॉलम्स में हाईलाइट कर दिया है आपकी सुविधा के लिए। और जैसे कि आप लोग देख रहे हो, काफी सारी कंपनियां हैं जैसे एक्साइड life insurance या फिर PNB Met Life, Kotak life insurance, जिनका क्लेम सेटलमेंट रेशियो 95 से 96% तक है, लेकिन उनका क्लेम इंटीमेशन रेशियो 90% तक नहीं है। इससे तो हम लोग यही बोलेंगे कि हमको उन कंपनीज की पॉलिसी कभी नहीं लेनी चाहिए जिनका जो क्लेम इंटीमेशन रेशियो है वो 90% से कम हो। ये सब देख के हमें ये तो पता चल गया कि टॉप की 10-12 कंपनियां कौन सी है, लेकिन हमारे लिए परफेक्ट term insurance कौन सा है ये कैसे पता चलेगा? तो उसके लिए हमें यह भी देखना पड़ेगा कि कौन-कौन से राइडर्स इंपॉर्टेंट है आपके term insurance के लिए। तो सबसे पहला राइडर आता है लाइफ स्टेज बेनिफिट। इसका मतलब आप insurance का कवर आने वाले भविष्य में भी बढ़ा सकते हो। तो क्यों ये राइडर इतना मायने रखता है? क्योंकि आप शुरुआत में एक बहुत बड़ी insurance पॉलिसी नहीं ले सकते हो, क्योंकि उसका प्रीमियम भी काफी ज्यादा हो जाता है।
तो आने वाले समय में जैसे जैसे आपके ऊपर जिम्मेदारियां बढ़ती जाएंगी उस तरीके से आप इस insurance कवर को बढ़ा सकते हो इस राइडर की मदद से, और वो भी बहुत ही कम कीमत पर। तो अगला राइडर है वेवर ऑफ प्रीमियम, यानी कि आने वाले समय में आपके जो वार्षिक प्रीमियम है उसको हटाया जाएगा कुछ शर्तों के तहत। जैसे कि मान लो अगर खुदा ना खास्ता आपको कल को कुछ हो जाता है, जैसे कि एक्सीडेंट वगैरह कुछ, और अगर आप अपना वार्षिक प्रीमियम भरने के लिए असफल रहते हो तो ये राइडर काम में आ जाएगा और आगे आने वाले समय में सारे वार्षिक प्रीमियम का भुगतान इस राइडर की मदद से किया जाएगा। तो आखिरी में आता है क्रिटिकल इलनेस राइडर। तो अगर आपको किसी भी तरीके का क्रिटिकल इलनेस हो जाता है तो insurance कंपनी आपके insurance कवर का एक हिस्सा आपको कैश में देगी आपको मदद करने के लिए। अब वैसे तो बहुत सारे राइडर्स हैं, लेकिन ये तीन राइडर्स हम आपको आपके term insurance से जोड़ने की सलाह देंगे। अब ये तो बात होगी कि पॉलिसी में क्या-क्या होना चाहिए और कौन सी टॉप 10 कंपनियां हैं term insurance के लिए, लेकिन अभी भी हम लोग एक महत्वपूर्ण हिस्से को भूल रहे हैं और वो है क्लेम एक्सपीरियंस। अब दुर्भाग्य से term insurance की जरूरत तभी पड़ती है जब कुछ दुर्घटना हो जाती है, तो ये जानना बहुत जरूरी है कि पॉलिसी को क्लेम करते समय आपका अनुभव कितना अच्छा रहा। तो इस अनुभव को आप तीन चीजों से नाप सकते हो। सबसे पहला, कितने प्रतिशत क्लेम अप्रूव किए कंपनी ने 30 दिनों के अंदर। दूसरा आता है, क्या लोग अपने ऑनलाइन क्लेम्स को ट्रैक कर पा रहे हैं। और तीसरा आता है, क्या ये बीमा कंपनियां लोगों की क्लेम्स में सहायता के लिए व्यक्तिगत आरएम सर्विस प्रदान करती है। तो इन्हीं तीन चीजों के ऊपर हमने इन टॉप के 10 कंपनियों की तुलना करी है। तो इसमें हमने टॉप की 4 कंपनियों को हाईलाइट कर दिया है और जिन भी कंपनी को हाईलाइट कर दिया है उन्होंने अपने 99% क्लेम्स को 30 दिनों के अंदर अप्रूव कर दिया है। और दो कंपनियां जैसे कि भारती एक्सा और मैक्स लाइफ, ये तो पर्सनल रिलेशनशिप मैनेजर भी देते हैं आपको क्लेम्स में मदद करने के लिए। तो ये दिखाता है कि ये कंपनियां सच में फिक्र करती है अपने कस्टमर्स की और विश्वास रखती है एक अच्छा क्लेम एक्सपीरियंस देने में, और यही हमें चाहिए अपने insurance कंपनी से। तो आप इन्हीं में से किसी भी एक कंपनी का term insurance ले सकते हो, लेकिन आदर्श रूप से हम लोग कहेंगे कि आप फिर से इन 4 कंपनियों में तुलना करें और फिर एक अच्छा term insurance अपने खुद के लिए चुने। बाकी आपको किसी भी चीज़ में अगर कोई डाउट हो तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं।